Hello everyone, welcome to my new blog. सुबह का बज रहा था साढ़े आठ, मैं हो रही थी ऑफिस के लिए रेडी। मैं आज उठी थी साढ़े सात बजे। उसके बाद मुझे मैं नहा कर निकली थी और लगभग थर्टी मिनट बाद, और उसके बाद मैं चली गई नीचे पूजा करके आई थी। फिर मैंने अपने रूम में जो भी बेडशीट थी और ब्लैंकेट था उसको प्रॉपर से तय किया और उसको वार्डरोब में रख दिया था। उसके बाद मुझे लगा मैंने काफ़ी दिन से अपना बैग चेंज नहीं किया था तो मैं उसको चेंज कर दी थी, बट वो बैग जो था वो थोड़ा गंदा था, इसलिए उसको मैंने धुलने के लिए रख दिया था। फिर जो सामान बाहर निकाला था वापस अपने बैग में रखा और मैं अपने जो हैंड बैग है उसमें सिर्फ दो चीज़ रखती हूँ, एक तो सैलड रखती हूँ, दूसरा ब्रेकफास्ट जो मैं यहाँ से जाने के बाद टेन थर्टी पे वहाँ पर करती हूँ, कट फ्रूट्स वो रख लेती हूँ। फिर मैंने अपनी ली दवाई दवाई खा ली थी और तब तक मेरा लंच बॉक्स रेडी हो रहा था, तो टाइम बच गया था, इसलिए मैंने सोचा जल्दी जल्दी से अपना बैग और सब कुछ मैं सामान रेडी करके नीचे रख लूँ, जिससे कि बाद में मुझे प्रॉब्लम ना हो। फिर मैंने कुछ ब्रेकफास्ट कर लिया था, मिल गया था मुझे टाइम, आज सब कुछ काम जल्दी जल्दी हो गया था। फिर मैंने लिक्विड वाली जो दवाई थी अपनी वो पी। ये जो मेडिसिन मैं पीती हूँ या खाती हूँ वो इस टाइम होम्योपैथी की चल रही है और ये मेरा वेट थोड़ा कम हो गया था, इसलिए उसको गेन करने के लिए मैं खा रही हूँ। और फिर उसके बाद मैं ऊपर छत पर चली गई थी अपने कपड़े डालने के लिए, तब तक वहीं पे मिल गए थे जैक्स, क्योंकि सुबह जैक्स को छः बजे हम लोग ऊपर छत पे छोड़ देते हैं, वो अपना आराम से घूमता रहता है और अगर उसको पॉटी भी करना होता है तो वो ऊपर कर लेता है। फिर भैया जब शाम को या सुबह जब भी उनको टाइम मिलता है तो वो वॉश कर देते हैं या किसी को बुलाकर साफ़ करवा देते हैं। फिर जैक्स जब सुबह होता है उससे कोई भी मिलता है तो कुछ ज़्यादा ही एक्टिव होता है और उसको बहुत ज़्यादा खेलने का मन होता है। उसको कोई मिल जाता है, बस सिर्फ वो ये चाहता है कि मेरे साथ वो खेलता ही रहे, उसको ये नहीं होता कि नीचे आए, ऊपर ही मस्त रहता है। अब वो उसका बस यही मन हो रहा था कि मेरे साथ खेलो। देखो कैसे बिल्कुल ना काट रहा ना कुछ, बस बार बार कहीं कुछ पकड़ रहा है कि मेरे साथ खेला जाए। तो फिर जैक्स के साथ खेलते खेलते टाइम ज़्यादा हो जाता है, इसलिए मैं रेडी होने के बाद ही निकलती हूँ। फिर मैंने जैक्स को नारियल पानी का जो नारियल था वो मैंने दे दिया था, जिससे कि वो उसमें बिजी हो जाए। तब तक मैंने बाहर देखा तो ये जो पंडित जी हैं वो बहुत ही अच्छा भजन गा रहे थे, इसलिए मैं बाहर आ गई थी। फिर मैं नीचे आ गई और माँ पूजा कर रही थी, क्योंकि आ, मम्मी को आज देर हो गया था उठने के लिए। फिर उसके बाद मैंने चरणामृत लिया, मम्मी भजन चला रही थी। फिर मैं बाहर आ गई और मैंने अपना बैग सब रख दिया था कार में। फिर मैं ड्राइव करके निकल चुकी थी अपने ऑफिस के लिए। ऑफिस पहुंच गई थी मैं नौ बज के पाँच मिनट पे और उससे पहले मैं पीती हूँ नारियल पानी। फिर शाम का बज रहा था साढ़े छः जब मैं निकली थी, तब ये हमारे यहाँ राहुल भैया हैं, ये भी हमारे स्टाफ ही हैं, तो इनसे थोड़ा हंसी मजाक कर रही थी, बाहर खड़े थे। तो फिर उसके बाद पाँच दस मिनट बात करने के बाद ही मैं निकली थी घर के लिए। और ऐसे जब टाइम मिल जाता है थोड़ा तो फ्रेशनेस आ जाती है। घर पहुंचने में मुझे लगभग फिफ्टीन मिनट लगता है, इससे ज़्यादा नहीं लगता है, वरना टेन मिनट में पहुंच जाती हूँ। अगर जाम मिलता है तो फिफ्टीन मिनट लगता है।
मैंने अपना सारा सामान वापस निकाल लिया था, फिर तब तक डैडी कहने लगे कि गाड़ी ज़्यादा गंदी हो गई है, इसलिए लाओ मैं अभी तुरंत ही धुल देता हूँ, क्योंकि सुबह जल्दी निकल जाती हूँ। और डैडी उस टाइम उठते हैं, पूजा करते हैं, मंदिर जाते हैं तो फिर सुबह टाइम इतना मिल नहीं पाता है। तब तक जैक्स ने मेरी आवाज़ सुन ली थी, वो ऊपर से भागता हुआ आ गया था। देखो कैसे रूम में बैठ गया था। मैं नीचे ही थी, फिर मैंने इसको गोद में लिया और वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो रहा था। फिर उसके मैं गोद में लेकर नीचे गई थी मम्मी के पास, वहाँ पर मैंने कहा खेलती हूँ थोड़ा उसके साथ। टाइम जब ज़्यादा मिल जाता है तो अच्छा लगता है, जब मुझे लेट हो जाता है ऑफ़िस से आते आते तो फिर ये लगता है कि अपना सारा काम फिनिश करो, थोड़ा कम खेलो, ऊपर नीचे कम करो, नीचे आना होता, ऊपर जाना होता, टाइम पता नहीं चलता है क्योंकि सुबह नेक्स्ट डे मुझे जल्दी उठना होता है और पूरा दिन बिल्कुल बहुत ज़्यादा काम में जाता है मेरा, बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता है कि थोड़ा सा भी इंजॉय कर पाओ। और मम, मम्मी खा रही थी, देखो ये लड्डू खा रही थी। तो ड्राई फ्रूट लड्डू था तो जैक्स की बस नज़रें सिर्फ़ और सिर्फ़ माँ के लड्डू के ऊपर थी। उसको इस समय कुछ अच्छा नहीं लग रहा था और जो भी घर में जो भी शख्स कुछ भी खा रहा होता है, जैक्स उस समय उसी का सबसे ज़्यादा चहेता बन जाता है, सबसे ज़्यादा प्यार उसी की तरफ़ दिखाता है, बाकी किसी को नहीं पहचानता है। और वो मान नहीं रहा था, बाहर में लेकर के साथ माइंड डाइवर्ट हो जाए, बट वो फिर जंप करके नीचे देखो कूद गया था। जंप कर लिया था उसने और उसके बाद जब माँ ने दे दिया तभी उसको शांति मिली। फिर मेरा जीन्स पकड़ के भाग रहा था, मैंने चेंज करके रखा था, उसके बाद बउआ बाहर थे, रूम बंद कर दिया था। तो रो रहा था और वेट कर रहा था, ऐसे कान नीचे करके बउआ बाहर से बोल रहा था तो तुरंत सुन रहा था कि बउआ है। ये देखो कैसे शांति से सुन रहा है। बातें बहुत सुनता है, कहीं भी इसको छोड़ दो तो बिल्कुल ही मन नहीं रहता, इसका ये रहता है बस सामने रहेगा। हमेशा उसको पूरे टाइम सामने रखो और सभी लोग सामने रहो। मेरे रूम में बउआ ने बंद कर दिया था। फिर उसके बाद मैं प्रेस करने जा रही थी, लेकिन उसके पहले ही आ गई थी। हम लोगों ने बनवाई थी फ्राइड राइस। तो फ्राइड राइस खाने जा रही थी तो भाभी आ गई थी, उन्होंने सब सारा रेडी करके रख दिया था। मैं प्रेस करने जा रही थी, वो फिर मैंने हटा दिया था और मैं बैठ गई थी खाने के लिए। तब तक बउआ कहीं नीचे चला गया था, फिर उसको बुलाया गया कि आ जाओ खा लो आकर। तो वो पाँच दस मिनट बाद आया था खाने के लिए। फिर मैं खाने बैठ गई थी, मैंने कहा बउआ का कब तक वेट करूँ, फिर वो आ गया था, तब तक मैं खाने लगी थी। तो मैं इस तरीके से बैठ कर खा रही थी तो मुझसे कह रहा था कि आप कैसे बैठी हो, ऐसे गाँव में सभी लोग बैठ के खाते हैं, आप बुआ बैठी कैसे हो? क्योंकि मेरे पैर में हो रहा था बहुत ज़्यादा पेन, इसलिए मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, ना खाने में मन लग रहा था। और फिर उसके बाद मेरा और बुआ का कुछ डिस्कशन चल रहा था बाकी चीज़ों को लेके, तो उसी में बस बातें करते जा रहे थे और खाते जा रहे थे, साथ में देखते जा रहे थे मूवी। और मूवी में देख रही थी भूत पुलिस। फिर मैं ब्लैंकेट ओढ़ कर चली गई थी क्योंकि यहाँ का जो वेदर था वो चेंज हो चुका था, बारिश हो रही थी तो बहुत ही ज़्यादा ठंडा लग रहा था। एसी की बिल्कुल नीड नहीं थी और नॉर्मल वो भी जो मैं फ़ैन चला रही थी उसको भी थ्री नंबर पे चला रही थी, उससे ज़्यादा मैंने नहीं चलाया।
है साउथ की।
हुआ। वैसे ही देख लो।
वो पास हो जाके देखो।
सो अनोइंग क्यूट है क्या?
वही है। देखो बिल्कुल वैसी ही है।
अभी स्माइल भी कर रहा है। You also smile. मुझे ना ऐसे।
उसके बाद मैं और बउआ दोनों लोग मिलके मोबाइल में देख रहे थे जैक्स की वीडियो। जब वो आया था हमारे यहाँ वन मंथ का था तो क्या क्या सतानी करता था, हम सब रिकॉर्डिंग करके रखे थे। तो वही अब जब देख रहे थे तो लग रहा था कि हाँ कितना छोटा आया था। जब डेली देखते रहते हो तो पता ही नहीं चलता है कि जैक्स कैसा था कैसा नहीं, बट जब देखो पुरानी कोई भी वीडियो या फ़ोटो तो लगता है कि हाँ ये बहुत छोटा था, बड़ा हो गया है, क्या क्या डिफरेंसेस आए हैं वो भी सामने दिख जाते हैं। तो हम और बउआ मिलकर वही देख रहे थे कि क्या क्या चेंजेस आए हैं जैक्स में। और फिर ये बउआ पता नहीं क्या ले आया था, ये थ्रेड टाइप का था। फिर उसके बाद हम लोग बातें कर रहे थे कि जैक्स के लिए और क्या मंगाना है या उसको जो कपड़े दिलाने हैं, क्या क्या चीज़ उसकी ख़त्म हो गई है, टॉयज़ लाने हैं, तो वही सब डिस्कशन कर रहे थे और साथ में मूवी भी देखते जा रहे थे। तो बस यही चला हमारा शाम तक, जब तक हम सोए नहीं थे तब तक। टाइम हो गया था टेन थर्टी। तो बउआ ज़िद कर रहा था कि उसको डिनर नहीं करना है, यिप्पी खानी है। तो माँ ने फिर उसको कन्विंस किया कि पहले डिनर कर लो, जितना भी करना थोड़ा सा, फिर उसके बाद ही यिप्पी बनाएंगे। सो उसी में मैं भी एग्री हो गई थी कि हाँ अगर वो डिनर कर लेता है, थोड़ा सा भी कर लेता है तो उसको यिप्पी मिल जाएगी। यिप्पी वैसे भी ज़्यादा अच्छी नहीं होती है, उसको ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। तो फिर उसके बाद ये जैक्स टहलते टहलते आ गए थे मेरे रूम में, क्योंकि इनको डोर ओपन मिल गया था। फिर माँ ने इनको दो तीन थप्पड़ लगाए और वापस से भैया वाले रूम में छोड़कर आई। टाइम ज़्यादा हो रहा था तो सोने के लिए। फिर बउआ थोड़ी देर फुटबॉल खेले और अपना जो भी उनको खाना था वो खाया। फिर उसके बाद उनको नीचे भेज दिया गया था। फिर टाइम हो गया था इलेवन पी एम और मैं सो गई थी। Thank you for watching.